पुछान्तों को अगेन फॉलकाता आज हम जो वीडियो अप लोगों को सामने लेका रहा है वह है एक रिकोस्ट का वीडियो है बहुत सार लोगों ने हमें रिकोस्ट किया है यह कैसे हम बहुत तरीका से जैसे कि होता है स्लीप्स लगाने का टेक्निक होता है वो टेक्निक अलग से हम दिखा रहा है इस वीडियो में जैसे कि हम ब्लेजर में जब स्लीप्स लगाते है उसका एक टेक्निक होता है हम नॉर्मल कमीज में जब लगाते है उसका एक टेक्निक होता है बहुत सार टेक्निक होता है तो मैं स तक सब्सक्राइब नहीं किया है हमारा चैनल को उन लोगों से कहूंगा अप लोग हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए उससे क्या होगा मैं जितना वीडियो इंटरनेट पर डालूँगा वो आटोमेटिकल आपके चैनल पर चला जाएगा जो फेंड घर में बटकर हमारा वीडियो देख रहा है और इसी तरह सीख रहा है उन लोगों से कहूंगा आप लोगों किसे तरह देखते रही है तो चलिए मैं दिखाता हूँ मैं पहला दिखाऊंगा फ्रेंड जो हम यह हमारा एक सब्सक्राइब में से हम एक स्लिप्स लगाएंगे एक तरफ ठीक है यह तरफ हम लगाएंगे और इस बाडी को हम ठीक से कटिंग करता हूँ ठीक है तो में फ्रेंड यह कुल भी बॉडी का पार्ट से नहीं कर रहा है यह आप लोगों को दिखाने के लिए ऐसा ही एक दिखाया एक साइड को थोड़ा से ऐसे करके दिखाया यह देखिए मैं थोड़ा से आइसे करके अब लोगों को सिखा रहा हूँ ठीक है तो मैं पहला पिकनिक दिखा रहो फ्रेंड स्लीव्स में आप इसी तरह लगा सकतो ठीक है आपका आप मोहल में लगा सकतो तो फ्रेंड आप लोग जब कॉर्ड लगाएंगे ना तो प्लास्टिक चाप से लगाएंगे तो मैं तो आप लोग दिखाऊंगा इस लिए मैं इस चाप से कर रहा हूं ठीक है थोड़ा सा इधर उदर हो गया तो मैं फिच्टे अपर आप जब प्लास्टिक चाप से करेंगे तो यह एक टेक्निक है फ्रेंड ठीक है यह लखिया है अब एक बात आप लोगों को समझाना था फ्रेंड यह देखी है हमारा जो यह यह देखी है यह जो धागा आप दिख रहा है ठीक है हिस धागे के इधर से हमें स्टीज करना है कि कि हमारा जो कॉड है फेंड इस तरफ काठका मुभ थो इस तरफ हमें स्टीज अगर करें तो जब हम किसा उल्टा है यह तो आइसा ही दिखेगा नहीन तो यह सुट एशाँ वाला धागे दिख जाएगा ठीक है देखिए किस टाइप से हम दूट को लगा सेकते हैं देखिए थोड़ा से अलग करके दिखा रहा हूं और जब हम यह लगाएंगे फ्रेंड यह हमारा दोनों पार्ट है न यह देखिए दोनों पट को ऐसे जुड़ा रख कर आपको स्टीच करना पड़ेगा ठीक है तो फ्रेंड यह में कोई मेजर्मेंट नहीं कर रहा हो कोई की हटाटली में कर रहा हूं तो यह देखिए हमारा यह टेकनिक तो हो गया लगा ना तो आब हम क्या करेंगे फ्रेंड इसको ऐसे करेंगे ठीक है और उसके पहले हमें इसका भी इसका अंदर इसका बटम में भी एक कॉड हम लगाएंगे बटम में इसका बटम में प्रेंग। हुआ है हुआ है कि उसके बाद में यह इस बाटम को लॉक करना है फ्रेंट तो में तो एक स्टीज करके दिखा रहा हूं तो अगर आप लोगों इसमें दो स्टीज देंगे तो यह देखिए इसके बाद आपको क्या करना है आपको इसे सबसे लगाना पड़ेगा ठीके पर जब हम यह को लगाएंगे तब हमें इस स्टाइल को करना चाहिए ठीके जैसे की कूर्टी में लगता है मगर इस टेखनीक को अगर आपको पास एक्स्टा कप्रा में हो यानि कि ओड़ारी ब्लाउज में यह टेखनीक नहीं चलेगा क्योंकि एक्स्टा मर्जिन हम अगर हम ले तो क्या होगा जब हम इसे ऐसे देखिए ऐसे अगर सपोज आप समझीए मे ये टेखनीक चलेगा याने कि रेडी मेट लाइन में चलेगा इस स्टांस को अगर और हम नहीं जूँरेंगे दिखाएंगे अप लोगों को यह देखिए हमारा स्लिफ लागाना हो गया है तो यह टेक्निक यह एक टेक्निक है हम दूसरा हम दिखाएंगे और एक टेकनिक दिखाएंगा आप लोगों को ठीख हम इसका बटम को कैसे मुआ रहे हैं इस तरह की तरीका से मैं कर सकता हूँ ठीक यह देखें मैं सिंगल एक फोल्ड दिया है उसे पर डॉबल कर सकता हूँ इसे हम ढिरेक्ट मेशिन से दिखा रहो अब लोगों को मगर अब लोग क्या कर सकतो हो इसे यह देखिए इसे आप हेम से भी कर सकतो हैं का मतलब फ्रेंड हेमिंग चप नहीं है जो हम हेम करता है ना ब्लाउज में उस इस इस ते यह कर सकता कर उसमें कोई दिक्कत नहीं है और उसके बाद आपको क्या करना पढ़ेंगा इस साइड को जुड़ना पड़ेगा पहले कि यह और एक टिक्निक है और उसके बाद हमें इस स्लिप्स को ऐसे जुड़ना पड़ेगा यह जुक्ति करना पड़ेंगा और इसको मेजरमेंट और यह मेजरमेंट आपको दोने एक होना चाहिए इसको अगर आपके पास 16 हो तो यह armpit में भी आपको 16 होना चाहिए ठीक है उसके बाद यह slips को ऐसे उल्टाएंगे तो जिन लोगों ने यह तो जानते है तो उन लोगों के लिए वीडियो इस्टाइल को करने के लिए इससे हम कैसे करते हैं अगर कोई भी डिजाइनर अगर फ्रॉंट में बड़ा करते हैं फ्रॉंट पॉट पॉट को इसी तरह दिखेगा याने कि बैक में छोटा और फ्रांट में इसे दिखेगा तो हम क्या करेंगा यह स्लीप का जो जुड़ा हुआ पाट हम ऐसे थोड़ा सा हापिस फ्रांट में लेकर रहेंगे ठीके अगर वो डिजाइनर अगर यह इक्वाल राखा है डोनों पाट तो हम इस पाट को आई से इकल मिलाएंगे ठीके उसी जब से यह करना पड़ेगा आपको और आपको इसी तरह देखना पड़ेगा तो मैंने तो मेजर्मेंट लिया है हमारा तो कोई गर्माल नहीं होगा तो फिर भी आप लोगों को अगर यह पाट बढ़ा यह पाट छोटा यह करना ही जो बारा उसे ऐसे छोट दीजिया और जो छोटा है वो ठीक से आप खीचे ठीके पाकरे आप खीचे तो उससे क्या होगा जितना छोटा सा इसी तरह मेजर्मेंट हो जाएगा ठीके तो हमारा तो सबी ठीके तो हम दो यह देखिए अगर आप लोग और यह करें तो और यह लिए इस टेक्निक बहुत बड़ी हाए ठीक है क्योंकि यह जब देखिए फोल्ट का टेक्निक हम ऐसे करके एक तरफ देते हैं और दूसरा जब होता है ना वह दूसरा तरफ घुमाके इसी तरह हम दूसरे ओर दे देते हैं स्टीच करके स्टीच श्रीप्स लगाने के बाद पहले चलिए अब यह होगा यह देखिए हमारा दूसरा तरीका भी हो गया ठीक है अब हम इसको क्या कर सकते हैं कभी-कभी देखा है किसी ड्रेस में इसी तरह इसे मू अफ़र हमें एवला स्टीच क्या है हमने वो स्टीच को लेकर हम थांगते हैं यह देखिए उसको मार्क करके आ gegenüber और उसके के देखिए ये देखिए में 工ण की मुडरा हो और मंकर क्यों करके हुआ This देखिए फ्रेंड ठीक है यह देखिए बहुत दरादरा कट है टीकनिक होता है तो यह देखिए चैने ढ Sozial Nicholas से लिवेर्ष्त Bio से कोई आनक्रफ्र चैनले से बहुत आशा सलेखिए जिए ज़या हो तर्फ एक चाहिए जहाता है तो आब हम दूसरे स्टीच आपको शीहाएं ठीक है तो आप हम दूसरी स्ट्प आपको शिकाएंगे ठीक है की की लिफान से नस साथ, गल खिल खोटौ।